Maharashtra में चुनावी सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक किसी भी पार्टी में सीट बंटवारे को लेकर एकमत होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। फिर भले ही वो सत्ताधारी बीजेपी और शिवसेना हो या विरोध में बैठी कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस और शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे की पार्टी हो। 2019 में महाराष्ट्र में जहां 48 लोकसभा सीटें थी, उस समय बीजेपी को 23, शिवसेना को 18, राष्ट्रवादी कांग्रेस को 4 और कांग्रेस को एक सीट पर जीत मिली थी। लेकिन अब महाराष्ट्र में समीकरण जो है वो पूरी तरह से बदल चुके हैं। शिवसेना के दो टुकड़े हो चुके हैं, जिसमें से एक है एकनाथ शिंदे गुट जो अब बीजेपी के साथ है, तो वहीं उद्धव बाला साहेब ठाकरे का गुट अब राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस के साथ है। इसीलिए अब देखना होगा कि सीट बंटवारे को लेकर ये पार्टियां किस तरीके से हल निकालती हैं। पिछले दिनों में जहां पर देखा गया कि एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत शिंदे जो कल्याण से सांसद है, वहां पर बीजेपी के विधायक संजय केलकर ने दावा किया कि आने वाले दिनों में इस लोकसभा सीट से उनका प्रत्याशी खड़ा होगा, क्योंकि यहां पर उनके पार्टी का जोर है। तो वहीं उसका जवाब देते हुए एक अखबार में इश्तेहार दिया गया जिसमें एकनाथ शिंदे को सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री दिखाया गया और देवेंद्र फडणवीस को नंबर दो के लिस्ट में रखा गया था, जिसको लेकर शिवसेना और बीजेपी नेताओं में काफ़ी मतभेद भी हुए और बड़े नेताओं के बीच बचाव के बाद मामला शांत किया गया। लेकिन अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में इन दोनों पार्टियों में सीट बंटवारे को लेकर किस तरह से मंथन होता है। तो वहीं शिवसेना, उद्धव बाला साहेब ठाकरे पार्टी, कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टियां भी अपने खेमे में सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट लेने में लगी हुई हैं। तीनों का मानना है कि ये महाराष्ट्र की लोकल पार्टियां हैं और इस हिसाब से शिवसेना, उद्धव बाला साहेब ठाकरे पार्टी और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को ज़्यादा सीटें मिलनी चाहिए, क्योंकि वो महाराष्ट्र की स्थानिक पार्टियां हैं और उनका ज़्यादा वर्चस्व है। लेकिन कांग्रेस भी अपनी ताकत बढ़ाने को देख रही है और इसके लिए उनको ज़्यादा सीटों की ज़रूरत होगी। अब देखना ये होगा कि किस तरीके से सीट बंटवारे को लेकर आने वाले दिनों में इन लोगों में फैसला होता है।